नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया, History लेक्चर राजस्थान से। आज से हम शुरुआत कर रहे हैं NCERT कक्षा 11 की विश्व इतिहास की पुस्तक, जिसका नाम है विश्व इतिहास के कुछ विषय। इसमें पहला चैप्टर है समय की शुरुआत से। तो इस चैप्टर में शुरुआत में मैं कुछ बहुत ही अलग प्रकार की बातें आपको बताऊंगा ताकि ये चैप्टर आपको आसानी से समझ में आ जाए, न सिर्फ कक्षा 11 के विद्यार्थियों के लिए बल्कि प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सीरीज होने वाली है। मैं बुक के बारे में तो बताऊंगा ही, साथ-साथ और भी बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स, बहुत सारे ऐसे ग्राफिक्स ऐड करता जाऊंगा जिससे आपको टॉपिक अच्छे से समझ में भी आएगा और आपको याद रखने में भी आसानी होगी। तो पहले इस पाठ को शुरुआत करने से पहले कुछ ज़रूरी बातें जो हमें जाननी जरूरी है और कुछ बेसिक समझ आपको बनाना जरूरी है, उसके लिए मैं आपको दूसरी स्लाइड पर ले चलता हूं। बुक के अंदर कई बार ये जिक्र आएगा कि होमिनोइड क्या है, होमिनिड्स क्या है, उनकी तुलना भी आपको बताई जाएगी। फिर उसके बाद में आपके मन में प्रश्न भी उठता होगा कि मनुष्य किसके निकट है, क्या वो गोरिल्ला के निकट है या चिंपैंजी के निकट है, ओरेंगटन के निकट है। और बहुत से बच्चों को तो ये भी मालूम नहीं होता कि ओरेंगटन या चिंपैंजी या गोरिल्ला में अंतर क्या होता है। तो जो भी वानर समूह के सदस्य हैं उनके यहाँ पर मैंने चित्र भी लिए हैं, उनके नाम भी लिखे हैं। तो ये सारी बातें समझाने के बाद में आप चैप्टर की शुरुआत करेंगे तो आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा। तो ये जो ऐप समूह है इसकी मैं पूरी आपको तस्वीर दिखाता हूं। इसमें जो ग्रेटर एप्स हैं उसमें सबसे पहले आता है चिंपैंजी। ये दोनों ही तस्वीरें चिंपैंजी की हैं। फिर इससे मिलता जुलता ही आपको दिखाई देगा बोनोबो। बोनोबो चिंपैंजी जैसा ही दिखाई देता है, हालांकि इनकी शारीरिक संरचनाओं में भिन्नता है, जैसा कि आप तस्वीर में देख पा रहे हैं। इसके अलावा इनके व्यवहार में भी काफी अंतर होता है। फिर उसके बाद में अगला है गोरिल्ला। तो चिंपैंजी और गोरिल्ला डिफरेंट हैं। देखिए गोरिल्ला का माथा आपको यहां से उभरा हुआ दिखाई देगा। फिर उसके बाद में ओरेंगटन, जिसके रेड कलर के या ऑरेंज कलर के इस प्रकार के बाल होते हैं, ये ओरेंगटन की तस्वीर है। इसके बाद में ये दो तस्वीरें हैं वो गिबन की हैं। देखिए ये दोनों ही तस्वीरें गिबन की हैं, तो ये भी वानर समूह में आता है। फिर उसके बाद में है सियामंग। सियामंग के देखिए आप पहचान है इसके गले के नीचे, देखिए ये इसकी स्वर ग्रंथि इस प्रकार से उठी हुई होती है। तो ये जो सियामंग और गिबोन है ये लेसर एप्स हैं, यानी छोटे वानर हैं, बाकी बड़े वानर हैं। यहाँ मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये ग्रेटर एप्स हैं जिसमें मनुष्य भी शामिल है, चिंपैंजी भी शामिल है, बोनोबो भी शामिल है, गोरिल्ला भी शामिल है, ओरेंगटन भी शामिल है। और लेसर एप्स की बात करें तो इसमें गिबोन शामिल है और इसके अलावा सियामंग शामिल है। यहाँ मैं नाम आपको दिखा देता हूँ, सियामंग, गिबोन और सियामंग, ये लेसर एप्स में आते हैं। अब जो होमिनोइड और होमिनिड्स नाम आते हैं उसके बारे में बताने से पहले मैं आपको एक और यहाँ पर दिखाता हूँ और इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं। ये देखिए, इसको जूम करके दिखाऊंगा आपको समझ में कुछ बातें आएंगी। क्या हालांकि वैसे तो काफी बहुत सारी बातें हैं इसके अंदर। प्राइमेट्स।
जो आपकी बुक के अंदर नाम है। प्राइमेट्स का विभाजन है वो काफ़ी आगे जाकर एप्स में होता है। ये स्तनपायी प्राणियों का समूह है और इसमें ये जो लेमूर्स हैं, लोरिसेज हैं, ट्रेजर्स हैं, इनके मैं तस्वीर आपको दिखाता चलूंगा साथ साथ में। और फिर न्यू वर्ल्ड मंकीज हैं, ओल्ड वर्ल्ड मंकीज हैं। देखिए प्राइमेट से भी पहले जाएंगे तो पृथ्वी पर जीवन की शुरुआत समुद्र में होती है। एक कोशिकीय जीव हैं, फिर बहुकोशिकीय जीव हैं, फिर समुद्र के अंदर उच्च और प्राणी हैं, फिर उभयचर आते हैं जो जल में भी रह सकते हैं और थल पे भी रह सकते हैं, फिर उसके बाद में स्तनपायी प्राणी आती हैं, फिर उसमें प्राइमेट्स में अलग अलग समूह बनते हैं और उसी समूह में नीचे चलकर हमें एप्स दिखाई देते हैं, वानर। इन वानर में आप देखेंगे लेसर एप्स, लेसर एप्स में मैंने आपको बताया सियामंग्स और गिबॉन्स। फिर उसके बाद में ग्रेटर एप्स, इसके अंदर गोरिल्लाज हैं, चिंपैंजी हैं और ह्यूमंस हैं। तो ये कुछ इस तरह से विभाजन इसके अंदर है और जिनकी तस्वीरें मैंने आपको दिखाई। अब बात करते हैं होमिनिड और होमिनोइड्स की। देखिए ये इसका साइंटिफिक नाम वगैरह यहाँ पर दे रखे हैं होमिनोइड्स के और होमिनिड्स के, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन यहाँ से मैंने इनको हिंदी में लिखने की कोशिश की है ताकि आपको कुछ समझ में आ जाए। शॉर्ट में लिखा है मैंने, ये देखिए होमिनोइड्स को आप दो भागों में बांट सकते हैं, होमिनिड्स और हाइलोबेट्स। हाइलोबेट्स में आपके जो लेसर एप्स हैं वो दोनों आ जाएंगे, जैसे अभी मैंने आपको दिखाया एक तो गिब्बोन और एक सियामंग, जो तस्वीरें मैंने आपको दिखाई थी, ये जो लेसर एप्स हैं ये दोनों हाइलोबेट्स में आ जाएंगे। फिर इसके बाद में होमिनोइड्स का जो पहला पार्ट है होमिनिड्स, इसमें होमिनिन है और पेंजिन है। पेंजिन के अंदर आपको यहाँ पर ओरेंगटन इसमें अलग आ जाता है, इसके अंदर आ जाता है ओरेंगटन। फिर इसके बाद में होमिनिन दो भागों में विभाजित है, होमिनिनी और गोरिलिनी। इसके अंदर गोरिल्ला अलग हो जाता है। अब बचे तीन, क्या क्या बचे? मनुष्य, चिंपैंजी और चिंपैंजी के साथ में बोनोबो जो उसके जैसा ही दिखाई देता है। तो होमो के अंदर तो आ गए मनुष्य, मनुष्यों की पुरानी प्रजातियां जो शुरुआती प्रजातियां हैं, और पेन है इसके अंदर दो आ गए, एक तो आ गया चिंपैंजी, चिंपैंजी और दूसरा इसके अंदर आ गया बोनोबो। तो ये दोनों इसके अंदर आते हैं। तो यदि आप ये मानेंगे कि मनुष्य किसके ज्यादा निकट है, तो मनुष्य चिंपैंजी और बोनोबो के ज्यादा निकट है, और गोरिल्ला इससे थोड़ा सा दूर का रिश्तेदार है, और ओरेंगटन उससे भी दूर का रिश्तेदार है, और उससे भी पहले की बात करें जो गिब्बोन और सियामंग हैं वो और भी दूर के दूर के रिश्तेदार हैं, और उससे भी पहले की बात करेंगे तो आप old world monkeys, new world monkeys वो उससे भी पहले के समूह में आते हैं। लेकिन उतना पुराना हम नहीं जाएंगे, पुस्तक में भी इतनी बातें नहीं दी गई हैं। तो यदि आप वानर समूह की निकटता की बात करें तो चिंपैंजी और बोनोबो के मनुष्य ज्यादा निकट है, क्योंकि मनुष्य और बोनोबो और चिंपैंजी की पहली पीढ़ियां होमिनिन जो समान थी। जैसे होमिनोइड से आप शुरुआत करेंगे तो यहाँ चार पैरों पर चलने वाले इस प्रकार के जानवर थे, जिसका आपको मैं चित्र दिखा रहा हूं। फिर उसके बाद में ये होमिनिड्स और हाइलोबेट्स में बदल गया, बट गया अलग प्रकार से।
ऐसा नहीं है कि ये एक दो पीढ़ी के अंदर ही ये बदलाव आ गए, ये लाखों वर्षों में जीन में परिवर्तन होने के कारण इस प्रकार से बदलाव आते गए और इन वानर समूह में से ही मनुष्यों की प्रजाति निकली। और जहां से हम ऑस्ट्रेलोपिथिकस से होते हुए और उसके बाद में जो भी हमारी बुक के अंदर भी कई प्रकार की, वैसे तो मनुष्यों की 14-15 प्रकार की प्रजातियां मानी जाती हैं, हालांकि अभी एक ही है होमोसेपियंस, लेकिन हमारी बुक के अंदर भी ऑस्ट्रेलोपिथिकस से लेकर हम होमो हैबिलिस की बात करेंगे, होमो हाइडलबर्गेंसिस की बात करेंगे, होमो निएंडरथलेंसिस की बात करेंगे, होमो इरेक्टस की और फिर होमोसेपियंस की बात करेंगे। तो आपको ये लग रहा होगा कि मैं किस प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल कर रहा हूं, तो इसमें आपको कोई ज्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है। जब मैं इस पाठ में आपको इन मनुष्यों की प्रजातियों के बारे में बताऊंगा और उनके चित्रों को दिखाऊंगा तो आप डेफिनेटली बहुत अच्छे तरीके से उनको समझ जाएंगे। अब ये बातें कुछ आपको देखने के बाद में हम चैप्टर की शुरुआत करते हैं। अब हम शुरुआत करते हैं पाठ की, समय की शुरुआत से। इस अध्याय में इस बात की चर्चा की गई है कि मानव कब और किस रूप में सर्वप्रथम अस्तित्व में आया। ऐसा समझा जाता है कि कदाचित छप्पन लाख वर्ष पहले पृथ्वी पर ऐसे प्राणियों का प्रादुर्भाव हुआ, यानी उनकी उत्पत्ति हुई, जिन्हें हम मानव कह सकते हैं, यानी मनुष्य की शुरुआत लगभग छप्पन लाख वर्ष पहले। इसके बाद आदि मानव के कई रूप बदले, जिनके नाम मैंने अभी आपको बताए थे, और कालांतर में लुप्त हो गए। आज हम जिस रूप में मानव को देखते हैं, जिन्हें हमने आगे आधुनिक मानव या इसको होमोसेपियंस कहेंगे आप, आधुनिक मानव या इसके लिए हम शब्द इस्तेमाल करेंगे होमोसेपियंस। यहां लिख देता हूं मैं होमोसेपियंस, ये सब भी आपको बार-बार मिलेगा। तो आधुनिक मानव जो अभी हम जो मनुष्य हैं, आप जो वीडियो देख रहे हैं, जो वीडियो मैं बना रहा हूं, हम सभी होमोसेपियंस हैं। तो आधुनिक मानव जैसे लोग एक लाख साठ हजार साल पहले पैदा हुए, लगभग आठ हजार ईस्वी पूर्व तक। ईस्वी पूर्व के बारे में, ईस्वी ईस्वी पूर्व के बारे में कक्षा ग्यारह के विद्यार्थियों को कम जानकारी होती है, उसके लिए मैं जल्द ही एक वीडियो बनाऊंगा ताकि आप समझ पाएंगे। अभी जैसे दो हज़ार इक्कीस ईस्वी चल रही है, तो इससे पहले जाएंगे हम दो हज़ार बीस, दो हज़ार उन्नीस से आते आते एक ईस्वी, और उससे पहले आप जाएंगे एक ईस्वी पूर्व, दो ईस्वी पूर्व, आठ हज़ार ईस्वी पूर्व तक जाएंगे, तो लगभग ये दस हज़ार साल पहले की बात हो रही है। तो लगभग आठ हज़ार ईस्वी पूर्व तक मानव इतिहास के इस लंबे अरसे के दौरान लोग दूसरों द्वारा मारे गए या अपनी मौत खुद मरे प्राणियों के शरीर में से मांस निकालकर, जानवरों का शिकार करके अथवा पेड़ पौधों से कंदमूल, फल, बीज आदि बटोरकर अपना पेट भरते थे। तो दस हज़ार साल पहले का जो समय है उसमें मनुष्य ने शिकार करके या जो अन्य जो जंगली जानवर हैं उनके शिकार किए हुए जानवरों का बचा हुआ मांस खाकर या ऐसे ही पेड़ पौधों से कंदमूल इकट्ठा करके अपना गुजारा किया था। आठ हजार ईस्वी पूर्व यानी आज से लगभग दस हजार साल पहले मनुष्य ने खेती करने की शुरुआत कर दी। धीरे धीरे वो स्थायी बस्तियां बनाने लग गए और धीरे धीरे दुनिया के बहुत सारे इलाकों में मनुष्य ने वो घुमंतु प्रकार का जीवन छोड़ दिया। हालांकि आज भी कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर मनुष्य घुमंतु जीवन व्यतीत करते हैं और इसी प्रकार के एक समूह के बारे में, हादजा जनसमूह के बारे में हम इस पाठ में जानेंगे।
धीरे धीरे उन्होंने पत्थरों से औजार बनाना और आपस में बातचीत करना सीख लिया। पत्थर के औजार और बातचीत करना सीख लिया। फिर बाद में मनुष्य ने तांबे जैसी धातु खोज ली। सबसे पहले जो धातु खोजी वो तांबा थी। उसके बाद में तांबे में टिन मिलाकर या जस्ता मिलाकर आप कह सकते हैं कांसे की वस्तुएँ वो बनाने लगे, उसके औजार बनाने लग गए। जैसे हड़प्पा जो सभ्यता है वो कांस्य युगीन सभ्यता है। उसके बाद में लोहे की खोज हो गई। तो धीरे धीरे ये बदलाव आया है। वर्षों तक मनुष्य पत्थर के औजारों से ही काम चलाता आया है। हालाँकि आगे चलकर आदमी ने भोजन जुटाने के कई और तरीके अपना लिए, पर शिकार और संग्रह करके यानी इधर उधर से खाने की चीजें तलाशने और बटोरने का तरीका भी चलता रहा साथ साथ। आज भी दुनिया के कुछ भागों में ऐसे शिकारी संग्राहक समाज हैं, हंटर गैदरर सोसाइटीज, जो शिकार और संग्रहण से अपने भोजन की व्यवस्था करते हैं। जैसे भारत में अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कुछ ऐसी जनजातियाँ हैं जो आज भी जो आधुनिक जो मनुष्य हैं उससे बिल्कुल पूरी तरह से कटे हुए हैं और अपना अलग ही जीवन व्यतीत करते हैं। और उनका वही पुराना तरीका है शिकार करके या भोजन इस प्रकार से इकट्ठा करना, खेती वगैरह वो आज भी नहीं करते हैं। इसके अलावा कालाहारी मरुस्थल में या जो अमेजन नदी की घाटी में भी या कई अन्य प्रकार के मरुस्थलों में, बहुत सारे द्वीपों पर भी अभी भी कुछ ऐसी जनजातियाँ हैं जो पुराने समय का आदिम जो जीवन है वो अभी भी व्यतीत करते हैं। इसलिए हम यह सोचने पर मजबूर होते हैं कि आज के इन शिकारी संग्राहक, यानी शिकार करना और संग्राहक का मतलब भोजन इकट्ठा करना, लोगों की जीवन शैली का अध्ययन करके करने से हमें अतीत के बारे में कुछ जानकारी मिल सकती है या नहीं। यानी आज जो ऐसी जनजातियाँ बची हुई हैं जो शिकार करके और भोजन संग्रह करके अपना जीवन यापन करते हैं, क्या उनके जीवन का अध्ययन करके हम लाखों वर्ष पहले जो मनुष्य है या हजारों वर्ष पहले के जो मनुष्य हैं उनके जीवन के बारे में कुछ जान सकते हैं या नहीं जान सकते हैं। और इसके बारे में पाठ में हमारे काफी सारा जिक्र भी आएगा। आज हमें आदि मानव के इतिहास की जानकारी मानव के जीवाश्मों, पत्थर के औजारों और गुफाओं की चित्रकारियों की खोजों से मिलती है। मानव का जो पहले का इतिहास है लिखित तो मौजूद नहीं है, कुछ चित्र मिले हैं गुफाओं के अंदर उससे, या जो जीवाश्म है, जीवाश्म क्या होता है वो पहले हम जान लेते हैं। यहाँ देखिए जीवाश्म, जीवाश्म शब्द एक अत्यंत पुराने पौधे, जानवर या मानव के अवशेषों या छापों के लिए प्रयुक्त किया जाता है, जो एक पत्थर के रूप में बदलकर अक्सर किसी चट्टान में समा जाते हैं और फिर लाखों सालों तक उसी रूप में पड़े रहते हैं। जैसे आप चित्र भी देख सकते हैं, किसी जानवर की या मनुष्य की मृत्यु हो गई या कोई पेड़ पौधा नष्ट हो गया, उसकी जो छाप है, उसका जो अवशेष जो बचा हुआ है उसको फॉसिल्स बोलते हैं या हिंदी में उसको जीवाश्म बोलते हैं। तो उन जीवाश्मों से हमें मनुष्य के इतिहास की जानकारी होती है कि भी पहले डायनासोर हुआ करते थे या अन्य प्रकार के जो जानवर थे या मनुष्य था या वानरों की कौन सी प्रजाति थी, तो उनके जो फॉसिल्स हैं, उनके जो जीवाश्म हैं, उनसे हमें इसकी जानकारी मिलती है। पत्थर के औजार मिलते हैं मनुष्यों के, गुफाओं में की गई चित्रकारियाँ मिलती हैं। इनमें से प्रत्येक खोज का अपना एक इतिहास है। अक्सर ही जब ऐसी खोजें सर्वप्रथम की गई, अधिकांश विद्वानों ने यह मानने से इनकार कर दिया कि ये जीवाश्म प्रारंभिक मानवों के हैं। यानी शुरुआत में, यानी आज से लगभग सौ डेढ़ सौ वर्ष पहले जब इस प्रकार की बातें की जाती थी, कोई पुराना अवशेष मिला, कोई खोपड़ी मिली, कोई जीवाश्म मिले और कोई वैज्ञानिक कह दे कि ये एक लाख साल पुराना है या दस लाख साल पुराना है, तो इस प्रकार की बातों पर विश्वास नहीं किया जा सकता था क्योंकि विज्ञान ने उतनी तरक्की नहीं की थी। उन्हें आदिकालीन मानव द्वारा पत्थर के औजार या रंग रोगन बनाए जाने की योग्यता के बारे में भी शक था। जैसे अभी बहुत सारे इलाकों में ऐसी गुफाएँ मिलती हैं जिसमें चालीस हजार वर्ष पूर्व या पचास हजार वर्ष पूर्व बनाए हुए चित्रों की खोज हुई है। तो आज से सौ दो सौ वर्ष पहले यदि किसी ने कहा होता है कि ये जो चित्र हैं वो एक लाख साल पहले बनाए हैं या चालीस हजार वर्ष पूरे पूर्व बनाए गए हैं, तो कोई भी विश्वास नहीं करता था और मानते ही नहीं थे कि पचास हजार साल पहले या बीस हजार साल पहले मनुष्य इस प्रकार की चित्रकारियां कर सकता था। एक अरसे के बाद ही इन जीवाश्मों, औजारों और चित्रकारियों के सच्चे महत्व को स्वीकार किया गया। मानव का विकास क्रमिक रूप से हुआ, यानी जैसे अभी मैंने वानर समूह से बताया है, उससे भी पूर्व में आप जाएंगे तो जैसे समुद्र से जीवन की शुरुआत होती है, वहां से आगे बढ़ते बढ़ते इस प्रकार से फिर वानर समूह से मनुष्य का विकास हुआ है। इस बात का साक्ष्य हमें मानव की उन प्रजातियों, स्पीसीज के जीवाश्मों से मिलता है जो अब लुप्त हो चुकी हैं। उनकी कुछ विशेषताओं या शारीरिक लक्षणों के आधार पर मानव को भिन्न भिन्न प्रजातियों में बांटा गया है। जीवाश्मों की तिथि का निर्धारण प्रत्यक्ष रासायनिक विश्लेषण द्वारा अथवा उन परतों या तलछटों के काल का परोक्ष रूप से निर्धारण करके किया जाता है जिनमें वे दबे हुए पाए जाते हैं। यानी कोई भी जीवाश्म कितना पुराना है उसके लिए बहुत सारी विधियां हैं, जैसे उस जीवाश्म की कार्बन डेटिंग से विधि से डेट निकाली जाती है कि वो कितना पुराना है, लेकिन कार्बन डेटिंग से चार लगभग पचास से पचपन हजार वर्ष पुराना समय ही नापा जा सकता है कि इतना वर्ष पुराना हो सकता है। उससे पहले के लिए थर्मोल्यूमिनेसेंस मेथड है, या जो चट्टाने हैं जैसे अवसादी प्रकार की चट्टानों में यदि फॉसिल्स मिलता है तो कार्बन डेटिंग से उसकी डेट निकाली जाती है, या जो आग्नेय चट्टाने हैं, आग्नेय चट्टाने यदि आपके पास भूगोल विषय है तो आप इनके बारे में जानते होंगे। आग्नेय चट्टाने जैसे पृथ्वी के अंदर जो गर्म लावा है उसको मैग्मा बोलते हैं, और जब वो बाहर निकल जाता है ज्वालामुखी विस्फोट के बाद में तो उसको लावा बोलते हैं। तो उस लावे से जो चट्टानें बनती हैं उनको आग्नेय चट्टानें बोलते हैं। तो उन आग्नेय चट्टानों के माध्यम से उस राख के विश्लेषण से पता लगाया जा सकता है कि वो जो फॉसिल्स है वो कितना पुराना हो सकता है। तो इस प्रकार से तिथियां ज्ञात करने की बहुत सारी विधियां हैं। तो उससे जीवाश्मों की तिथि यानी वो कितना पुराना जानवर या पौधा या मनुष्य है उसकी जानकारी ज्ञात की जाती है। जब एक बार जीवाश्मों की तिथि यानी काल का पता चल जाता है तब मानव विकास का क्रम निर्धारित करना कठिन नहीं रहता कि कौन सी मनुष्य की प्रजाति कितनी पुरानी होगी। लगभग 200 अब स्पीसीज के बारे में यहां पर जानकारी है वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। प्रजाति या स्पीशीज जीवों का एक ऐसा समूह होता है जिसके नर और मादा मिलकर बच्चे पैदा कर सकते हैं और उनके बच्चे भी आगे प्रजनन करके यानी संतान उत्पन्न करने में समर्थ होते हैं। एक प्रजाति विशेष के सदस्य दूसरी प्रजाति के सदस्यों से संभोग करके बच्चे पैदा नहीं कर सकते, यानी यदि मेल और फीमेल दोनों एक ही प्रजाति के हैं तो वो संतान उत्पन्न कर सकते हैं और उसको हम कहेंगे एक स्पीशीज है, एक प्रजाति। एक प्रजाति का नर और दूसरी प्रजाति की मादा, या इसको वाइस वर्सा कर दें, पलट दें, तो वो आपस में मिलकर संतान पैदा नहीं कर सकते। तो ये बात होगी स्पीशीज की यानी प्रजाति की।
विद्वानों की, अच्छा थोड़ा सा ऊपर रह गया, लगभग 200 वर्ष पहले सर्वप्रथम जब ऐसी खोजें की गई थी तो अनेक विद्वान यह मानने को तैयार नहीं थे कि खुदाई में मिले जीवाश्म और पत्थर के औजार तथा चित्रकारियों जैसी अन्य चीजें वास्तव में मनुष्य के आदिकालीन रूपों से संबंध रखती थी। यानी वो ज्यादा से ज्यादा ये मानते थे कि दो चार हजार साल पुरानी होंगी, लेकिन हजारों लाखों वर्ष पुरानी इस प्रकार की बातें कोई मानता नहीं था। विद्वानों की यह हिचकिचाहट आमतौर पर बाइबल के ओल्ड टेस्टामेंट में अभिव्यक्त इस धारणा पर आधारित थी कि परमेश्वर ने सृष्टि की रचना करते समय अन्य प्राणियों के साथ-साथ मनुष्य को भी बनाया है। ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट जो बाइबल के बारे में बातें हैं ये फिर कभी आगे किसी चैप्टर में आ जाएंगी, मैं तब मैं बता दूंगा आपको। तो बाइबल के अंदर लिखा हुआ है कि सभी जानवरों का एक एक जोड़ा मनुष्य नहीं ईश्वर ने बनाया है। और आपने नाम सुना होगा आदम और हव्वा का, कि एक मनुष्य पुरुष आदम और एक महिला हव्वा, इन दोनों का एक जोड़ा देवताओं ने बनाया, ईश्वर ने बनाया और उससे ही ये आगे संतानें बढ़ती गई। इसी प्रकार सभी जानवरों का एक एक जोड़ा ईश्वर ने बनाया। तो ये भी एक बाधा थी क्योंकि लोग धर्म में बहुत ज़्यादा विश्वास करते थे और वो ये मानने को तैयार ही नहीं होते थे कि मनुष्य का इस प्रकार से क्रमिक विकास हुआ है, वानरों से हुआ है या उससे पहले भी हम बात करें समुद्र से जीवन की शुरुआत की, तो वो मानते नहीं होते, ही मानते थे कि जितने भी जीव जंतु इस दुनिया में है उसका एक एक जोड़ा ईश्वर ने बनाया है और उससे आगे संतानें बढ़ती गई। विद्वानों की ऐसी हिचकिचाहट का एक उदाहरण देखिए। अगस्त 1856 में जब मजदूर जर्मनी के डसेलडोर्फ नगर के पास निएंडर घाटी में चूने के पत्थरों की खान की खुदाई कर रहे थे तो उन्हें खोपड़ी और अस्थि पंजर के कुछ टुकड़े मिले और इसी से इस निएंडर घाटी में जो मनुष्य के अवशेष मिले उसको निएंडरथलेंसिस, होमो निएंडरथलेंसिस मानव की एक प्रजाति माना गया और बाद में इसकी सच्चाई भी पता चल गई। शुरुआत में किसी ने नहीं माना। ये चीजें एक स्थानीय स्कूली शिक्षक कार्ल फुलरोट, आगे बढ़ते हैं, को सौंप दी गई जो एक प्राकृतिक इतिहासज्ञ थे। जांच के बाद उन्होंने पाया कि वह खोपड़ी आधुनिक मानव की नहीं थी। फिर उन्होंने प्लास्टर से उस खोपड़ी का ढांचा बनाया और उसे बोन विश्वविद्यालय, जर्मनी में है बोन विश्वविद्यालय, के शरीर रचना विज्ञान के एक प्रोफेसर हरमन शाफहोसेन के पास भेज दिया। अगले ही वर्ष उन्होंने मिलकर एक शोध पत्र प्रकाशित किया जिसमें उन्होंने यह दावा किया कि यह खोपड़ी एक ऐसे मानव रूप की है जो अब अस्तित्व में नहीं है। उन्होंने बताया कि यह मनुष्य की एक ऐसी प्रजाति की खोपड़ी है जो अब लुप्त हो चुकी है, यानी आधुनिक मानव की यह खोपड़ी नहीं है। उस समय तो विद्वानों ने विश्वास नहीं किया, जैसे मैं यहां आपको दिखा देता हूं, ने उनके इस दावे को स्वीकार नहीं किया और यह घोषित कर दिया कि यह खोपड़ी एक ऐसे व्यक्ति की है जो बहुत बाद के समय में हुआ। उन्होंने माना ही नहीं कि इतनी पुरानी किसी मनुष्य की प्रजाति की खोपड़ी हो सकती है। मनुष्य के क्रमिक विकास के अध्ययन में एक युगांतरकारी घटना 24 नवंबर अठारह सौ उनसठ को तब घटी जब मनुष्य की उत्पत्ति के विषय में चार्ल्स डार्विन की पुस्तक on the origin of species, Charles Charles Darwin ने एक पुस्तक लिखी on the origin of species, और इस प्रकार का चित्र भी आपने मनुष्य के क्रमिक विकास का काफी बार देखा होगा विज्ञान की किताबों में।
और उसमें उन्होंने बताया कि मनुष्य का क्रमिक विकास हुआ है और ये जो ईश्वर वाली थ्योरी है ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। उस पुस्तक के प्रथम संस्करण की, यानी जो पहली बार उसकी 1250 प्रतियां छपी, वो उसके प्रकाशन के दिन ही हाथों हाथ बिक गई, यानी जिस दिन वो पुस्तक प्रकाशित हुई उसी दिन बिक गई। डार्विन ने इस पुस्तक में दलील दी थी कि मानव बहुत समय पहले जानवरों से ही क्रमिक रूप से विकसित होकर अपने वर्तमान रूप में आया है और इसने सारी थ्योरी को बदल के रख दिया। अब ऊपर एक चित्र दिया गया था, वो आपको दिखाना जरूरी है, हालांकि थोड़ा सा मोबाइल में शॉर्ट में ही रहता है। जीवाश्म प्राप्त करना एक कठिन प्रक्रिया होती है। पाई गई चीजों की सही जगह जानना उनके काल निर्धारण के लिए बहुत जरूरी होता है कि वो कहाँ मिली है, कितनी गहराई पर मिली है, यानी उसकी ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज स्थिति जानी जाती है कि कहाँ पर मिली है, उसके अक्षांश देशांतर देखे जाते हैं। यहाँ देखिए जो चित्र दिया गया है, हालांकि साफ नहीं दिखाई दे रहा होगा, ऊपर चित्र में उन उपकरणों को दिखाया गया है जो मिली वस्तुओं के स्थान को जानने के लिए प्रयोग किए गए हैं। पुरातत्वविद, ये जो व्यक्ति है आर्कियोलॉजिस्ट, जो फॉसिल्स की के बारे में यहाँ पर जानकारी जुटा रहा है, उनके अवशेषों को इकट्ठा कर रहा है। पुरातत्वविद के बाईं ओर जो वर्गाकार चौखटा दिखाया गया है वह एक ऐसी जाली है जो 10 सेंटीमीटर के वर्गों में बटी है। हालांकि इस जाली शायद दिखाई नहीं दे रही होगी, इस प्रकार के, इस प्रकार से 10-10 सेंटीमीटर के वर्गों के अंदर ये बटी हुई है। यानी ये जाली रखकर जैसे आप ग्राफ पेपर पर निशान लगाते हैं वैसे निशान लगाए जाते हैं कि कौन से बिंदु पर ये अवशेष पाया गया है या कोई फॉसिल पाया गया है। इसे मिली वस्तु के स्थान पर रखने से उस वस्तु की क्षैतिज स्थिति का पता चलता है। जहां वस्तु है वहां इस जाली को रखकर मार्किंग की जाती है पेपर के ऊपर। दाहिनी ओर जो त्रिभुजाकार उपकरण है यहां आपको दिखाई देंगे, तीन डंडे से यहां पर दिखाई देंगे और इस प्रकार से यहां पर ये रस्सी सी बंधी हुई है। वह वस्तु की ऊर्ध्वाधर स्थिति दर्शाने के लिए काम में लिया गया है कि ऊर्ध्वाधर स्थिति कैसी है। वर्टिकल जो है यानी कितने एंगल पर झुकी हुई है, कितनी टेढ़ी वो वस्तु जमीन में दबी हुई उन्हें मिलती है। इसके अलावा दाईं तरफ एक चित्र दिया गया है, देखिए एक पतली सी नोक है और उससे कुछ चूना वगैरह इस पत्थर से या इस फॉसिल से हटाया जा रहा है। ऊपर चित्र में दिखाया गया है कि जीवाश्म के एक टुकड़े को उसे चारों ओर से घेरे पत्थर, चूना पत्थर से कैसे अलग किया गया है। आप देख सकते हैं क्योंकि जो जो भी जीवाश्म है, चाहे मनुष्य का हो, जानवर का हो या पेड़ पौधों का हो, उसमें मिट्टी पत्थर वगैरह जमे हुए मिलते हैं, मतलब परत उसके ऊपर लगी हुई मिलती है, तो उसको अलग किस प्रकार से किया जाता है, छोटे छोटे उपकरणों के माध्यम से उसको हटाया जाता है। इस कार्य में कितने कौशल और धैर्य की आवश्यकता होती है, यानी कितनी कुशलता और कितने धैर्य से काम करना पड़ता है, क्योंकि धीरे धीरे ही उस मिट्टी को या जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हटाया जाता है। तो ये कुछ बातें हैं और मेरी कोशिश भी ये रहेगी कि आपको मैं धीरे धीरे पढ़ाऊं कि आपको सब बातें समझ में आ जाएं और कुछ एक्स्ट्रा बातें भी मैं ऐड करता जाऊं। आपको यदि मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक जरूर किया कीजिए और कमेंट कीजिए, इससे चैनल को फायदा होता है, ज़्यादा लोगों तक पहुंच बनती है। तो ये काम तो आप कर ही दिया कीजिए। यदि आपने सब्सक्राइब भी नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिया कीजिए और प्लेलिस्ट जरूर चेक किया कीजिए।
निएंडरथल मानव की खोपड़ी, जो जर्मनी की निएंडर घाटी में मनुष्य की खोपड़ी मिली, उसका यहाँ पर चित्र दिया गया है। कुछ लोगों ने इस खोपड़ी की पुरातनता को स्वीकार नहीं किया कि इतनी पुरानी हो सकती है, मनुष्य की किसी पहले की प्रजाति की है, ये शुरुआत में स्वीकार नहीं किया, अब तो सभी स्वीकार करते हैं। और ये बताया कि ये खोपड़ी तो किसी मूर्ख या जड़बुद्धि प्राणी की है, यानी ये कोई मूर्ख या जड़बुद्धि कम दिमाग वाले प्राणी की है, मनुष्य के इतने हजारों लाखों वर्ष पुराने किसी रूप की नहीं है। शुरुआत में किसी नहीं माना नहीं माना। दाईं तरफ दिया गया है, अधिकांश धर्मों में मानव प्राणियों की रचना के बारे में अनेक कहानियां कही गई हैं, जैसे अभी मैंने बाइबिल की बताई, पर अक्सर वे वैज्ञानिक खोजों से मेल नहीं खाती। कुछ ऐसी धार्मिक कथाओं के बारे में पता लगाइए और उनकी तुलना इस अध्याय में चर्चित मानव के क्रमिक विकास के इतिहास से कीजिए। आप उनके बीच क्या समानताएं देखते हैं, या जिस धर्म से आप बिलोंग करते हैं उसमें मनुष्य की उत्पत्ति के बारे में किस प्रकार की जानकारी है, उससे आप वैज्ञानिक खोजों की तुलना करके देखिए आपको क्या अंतर दिखाई देता है। इसके बारे में आपको सोचना है। फिर आगे बढ़ते हैं अगले पेज पर, मानव के क्रमिक विकास की कहानी कि मनुष्य का विकास कैसे हुआ है क्रमबद्ध तरीके से, जो अभी मैंने आपको बताए, जो बातें बताई हैं वो ही अभी विस्तार से यहाँ पर बताई जाएंगी। तो चूंकि ये शुरुआत है और आज मैं ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बना रहा, आगे से वीडियो हम लगभग आधे से एक घंटे की वीडियो इस चैप्टर के बनाऊंगा और आगे वाले चैप्टर भी मैं करवाने की कोशिश करूंगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिए। यदि आपका कोई सुझाव है या आपको वीडियो कैसा लगा है इसके बारे में आपकी कोई बातें हैं या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।